हेलो नमस्कार, मैं purvank, बहुत बहुत स्वागत है आपका AabhaOnlineAcademy में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे युद्ध के बारे में जिसके बाद आप देखेंगे न केवल बंगाल का इतिहास बदल गया बल्कि हमारे पूरे भारत का इतिहास बदल गया। हम बात कर रहे हैं प्लासी की युद्ध की। प्लासी का युद्ध 23 जून 1757 को ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच में हुआ था, जिसमें सिराजुद्दौला की हार होती है। आप देखेंगे ये जो युद्ध है काफ़ी मायने से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस युद्ध के बाद आप देखेंगे अंग्रेज़ों ने अपना साम्राज्य धीरे-धीरे पूरे भारत में फैलाना स्टार्ट कर दिया। 1757 के बाद 1764 का जो बक्सर का युद्ध होता है उसमें भी अंग्रेज़ विजयी होते हैं। फिर कर्नाटक को अपने अधिकार क्षेत्र में मिला लेते हैं। उसके बाद फिर उन्होंने जो मैसूर का क्षेत्र था उसको भी मिला लिया। फिर उसके बाद मराठाओं में फूट डाल के मराठा को अपने क्षेत्र में मिला लिया। फिर उसके बाद, आ, पंजाब को भी मिला लिया। यानी आप देखेंगे एक एक करके उन्होंने जितने भी महत्वपूर्ण भारतीय राज्य थे उस टाइम के जो क्षेत्र थे उसको अपने अंदर मिलाते गए। और इसी का नतीजा आप देखेंगे जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी इन्हीं सब के बदौलत हुई थी। इसमें बहुत से कारक थे। उसमें जो अंग्रेज़ है उनकी खराब नीतियाँ, जैसे आप देखेंगे उन्होंने बहुत से संधि लाए, सहायक संधि, विलय की नीति, हड़प नीति, इन सब के माध्यम से उन्होंने भारतीय जो क्षेत्र है उसको अपने अधिकार क्षेत्र में मिलाना स्टार्ट कर दिया। इन सब के आक्रोश में आके जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है वो होती है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में बात करते हैं प्लासी के युद्ध क्यों हुआ, आखिर क्या ऐसा कारण था कि अचानक से जो बंगाल के नवाब है उसमें और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसमें दुश्मनी स्टार्ट हो गई। ठीक है, देखिए हम बात करते हैं अंग्रेज़ों के साथ शत्रुता का क्या कारण था, यानी ऐसा क्या कारण था जिसके बाद बंगाल का जो नवाब है उसमें और जो अंग्रेज़ है ईस्ट इंडिया कंपनी है उसमें दुश्मनी स्टार्ट हो गई थी। इसके बहुत से कारण हैं। सबसे पहला कारण तो ये है जो बंगाल है उस टाइम का बहुत ही उपजाऊ और धनी प्रांत वाला क्षेत्र था। यानी उस टाइम आप देखेंगे बंगाल के जो उद्योग धंधे थे, जो व्यापार थे, काफ़ी फले फूले थे। पहला फैक्टर तो ये है। इस चीज़ को नवाब भी अच्छे तरीके से समझता था, जो अंग्रेज़ है वो भी इसको अच्छे तरीके से समझता था। दूसरा कारण था कि 1717 में जो फर्रुख सैयर मुग़ल सम्राट था उसने कंपनी को एक शाही फरमान दे दिया था, एक बहुमूल्य विशेष अधिकार दे दिया था, जिसमें लिखा ये था कि जो अंग्रेज़ है बिना किसी कर के, ठीक है, बिना किसी कर के आयात और निर्यात कर सकते हैं। ठीक है, बिना किसी कर के आयात और निर्यात कर सकते हैं, यानी उन्हें किसी टाइप का कोई कर ही नहीं देना है, तो अपनी वस्तु यहाँ पे लेके आ सकते हैं और अपनी वस्तु यहाँ पे बेच सकते हैं बिना किसी कर के। और ऐसा सिलसिला जो है ये आगे चलता रहा और ऐसी जो विशेषाधिकार है किसी और यूरोपीय कंपनी को नहीं मिली हुई थी। ठीक है, हालांकि ये जो विशेषाधिकार था सिर्फ और सिर्फ जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसी को मिला था, जो उसके कर्मचारी थे, जो भारतीय व्यापारी थे, उनको कर देना था, उनको कर देना पड़ता था, ठीक है। अब क्या होता था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो बिना कर के आयात निर्यात करती थी, तो उससे क्या होता था कि जो बंगाल का राजस्व है, ठीक है, उसको काफ़ी हानि होने लगा, ठीक है, धीरे धीरे उनके राजस्व में कमी आने लगी। तो यहाँ से जो है झगड़ा स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, और कंपनी के आड़ में जो कर्मचारी है वो भी करप्शन करना स्टार्ट कर दिए, वो भी करप्शन करते थे, ठीक है। तो बंगाल में कुछ ऐसे शासक आए, ठीक है, जैसे आपने मुर्शिद कुली खान का नाम सुना होगा, आपने अलीवर्दी खान का नाम सुना होगा। उन्होंने जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको मजबूर किया कि आपको टैक्स देना पड़ेगा तभी आप बंगाल में व्यापार कर सकते हैं, हम किसी भी शाही फरमान के बारे में नहीं जानते हैं, आप अगर टैक्स देंगे तभी आपको हम व्यापार करने देंगे। जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उस टाइम काफ़ी कमज़ोर थी, उनका जो मेन मुद्दा था वो व्यापार करना था, उसके आगे उन्होंने नहीं सोचा था, तो उन्होंने नवाब की बात मान ली और व्यापार करना स्टार्ट कर दिया। और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहा। अब पानी सर से ऊपर तब डाला जाता है जब 1756 में सिराजुद्दौला गद्दी पे बैठता है, यानी सिराजुद्दौला जो है वो नवाब बनता है, ठीक है। जब वो नवाब बनता है तो अचानक से देखा जाता है कि जो कंपनी है या कंपनी के कर्मचारी है उन्होंने फिर से पहले जैसे काम करना स्टार्ट कर दिया, यानी ना किसी टाइप का टैक्स आयात पे और ना किसी टाइप का टैक्स जो है वो निर्यात पे, ना कंपनी देती थी ना उसके अधिकारी देते थे। अब सिराजुद्दौला को गुस्सा आया और उसने फिर से एक नोटिस निकाली और कंपनी को ये बोला कि आपको अगर हमारे साथ व्यापार करना है तो जो मुर्शिद, माफ़ कीजिएगा, मुर्शिद कुली खां के शर्त पे व्यापार होता था उसी शर्त पे आपको हमारे यहाँ व्यापार करना पड़ेगा, यानी आपको टैक्स देना पड़ेगा आयात निर्यात दोनों पे, ठीक है। अंग्रेज जो थे वो नवाब की एक ना सुनी, ठीक है, वो नवाब का एक भी बात नहीं सुना, उसने बोला ये तो ऐसे ही बोल रहा है, इसको बोलने दो, ठीक है। और बात तब बिगड़ गई कि उन्होंने क्या किया कि नवाब के आज्ञा के बिना ही चंद्रनगर जो कलकत्ता के पास था वहाँ पे किलाबंदी करना स्टार्ट कर दिया। अंग्रेज़ों को भय था कि जो फ्रांसीसी है उनके साथ उनका जो है एक युद्ध हो सकता है, ठीक है, इस वजह से उन्होंने किलाबंदी करना स्टार्ट कर दिया और इसके लिए उन्होंने किसी भी टाइप का कोई भी परमिशन नवाब से नहीं लिया, ठीक है।
जो सिराजुद्दौला था उसने सही तौर पे इस हरकत को अपनी प्रभुता पर एक चोट समझा। उसने बोला यार ये कोई बात हो गई, नवाब तो यहाँ का मैं हूँ और इसने मेरे आज्ञा के बिना ही किलाबंदी स्टार्ट कर दिया, ठीक है। और सोचने वाली भी बात है कि भला कोई भी स्वतंत्र शासक अपनी धरती पे व्यापारी की किसी निजी कंपनी को किलाबंदी करने का आज्ञा कैसे देता। यानी आप सोचिए, आपके घर में कोई और आके यहाँ पे आसपास में रहता है और अपना बाद में मेन गेट आपका बंद कर देता है कि नहीं इतने बजे के बाद कोई नहीं आ सकता है, नहीं जा सकता है, तो आप उस पर क्या करेंगे? आप उस पर तो एक्शन लेंगे ही कि भला ये कोई बात हो गई कि हाँ घर मेरा, हर चीज़ मेरा और कोई और इस पे फैसला ले रहा है। तो इस पे जो सिराजुद्दौला है उसको गुस्सा आया और उसने आज्ञा दिया कि बंद करो किलाबंदी, ठीक है, आप इस किलेबंदी को बंद करें। तो फ्रांसीसी तो मान गए, लेकिन जो अंग्रेज़ थे बड़ी अड़ियल थे, उन्होंने उनकी एक भी बात नहीं मानी, ठीक है, उसने उसकी एक भी बात नहीं मानी। इसका सबसे बड़ा कारण क्या था कि जो अंग्रेज़ हैं उनको कर्नाटक में जो फ्रांसीसियों पे जीत मिली हुई थी, मैं एक आंग्ल कर्नाटक युद्ध पे भी वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है, जहाँ पे उन्होंने फ्रांसीसियों को हरा दिया था, तो उनका जो आत्मविश्वास है काफ़ी बढ़ा हुआ था, उन्हें लगता था कि वो तो किसी को भी हरा देंगे, ठीक है। अब क्या होता है, इसी बीच सोलह सौ तिरानवे में जो अंग्रेज कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसको महारानी एलिजाबेथ प्रथम थी, उनके, माफ़ कीजिएगा ये सोलह सौ तिरानवे है, ठीक है, सोलह सौ तिरानवे में ये चार्टर ख़त्म हो जाता है, यानी उनको जो विशेषाधिकार मिला था एलिजाबेथ प्रथम के द्वारा कि आप भारत में जाके वहाँ पे व्यापार कर सकते हैं, ये जो विशेषाधिकार था वो सोलह सौ तिरानवे में वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। अब क्या होता है कि जो कंपनी है उसने सम्राट को, संसद को और राजनेताओं को भारी रिश्वत दे दी कि हमें भारत में मुफ्त व्यापार करने की छूट दे दो। अब कोई भी रिश्वत ले लेगा तो उस पर काम तो करेगा ही, अगर आपने रिश्वत ले ली तो आपको काम करना पड़ेगा। तो उन्होंने रिश्वत ले ली और उनका जो टाइम पीरियड था वहाँ पे व्यापार करने का उसको और आगे बढ़ा दिया। अब यहाँ तक तो बात ठीक थी कि हाँ उन्होंने रिश्वत वो ब्रिटेन में लेते हैं और इनका जो काम करने का जो समय था उसको और बढ़ा दिया। लेकिन वो उसी टाइम भारत के जो नवाब थे, माफ़ कीजिएगा बंगाल के जो नवाब थे सिराजुद्दौला, उससे ये मांग करने लगे कि आप हमें भारत में, ठीक है, यहाँ पे मुफ्त व्यापार करने की छूट दें, ठीक है। नवाब को फिर गुस्सा आया। नवाब के प्रभुता के लिए सीधे सीधे एक चुनौती थी कि भाई ये कोई बात हो गई कि तुमको एक बार समझा दिया कि तुमको हम फ्री व्यापार नहीं करने देंगे, तुमको टैक्स देना पड़ेगा, तुम्हें आयात करना है, निर्यात करना है, कुछ भी करना है, तुम टैक्स दो और आयात निर्यात करते रहो, तुम्हें जितने भी व्यापार करनी है करते रहो, ठीक है। जो सिराजुद्दौला था, ठीक है, इतनी राजबुद्धि का था कि वो अंग्रेज के जो चाल थे उसके दूरगामी प्रभाव को नहीं समझ सका। वो अंग्रेज का जो असली मानसा था उसको नहीं समझ सका, ठीक है। और वो जस माने जोश में आ गया। लेकिन कोई भी एक यंग नवाब बनता है, जो कम उम्र में नवाब बनता है, उसके अंदर जाहिर सी बात है उसका खून खौलेगा ही ये सब चीज़ देखेगा तो, क्योंकि सामने वाला उसकी एक ही नहीं सुन रहा है, उसे नवाब गुन ही नहीं रहा है कि वो नवाब है। तो क्या होता है, जोश में आकर मगर बेकार की जो जल्दीबाजी है और पर्याप्त तैयारी किए बिना वो क्या करता है, अंग्रेज का जो फैक्ट्री है कासिम बाजार में उस पर आक्रमण कर देता है, ठीक है, और उस पर कब्जा कर लेता है। और <coughs> माफ़ कीजिएगा, फिर उसके बाद वो क्या करता है, कलकत्ता की तरफ कूच करता है और 20 जून 1756 को, कितना, 20 जून 1756 को वो फोर्ट विलियम पे भी क्या करता है, कब्जा कर लेता है। 1756, 20 जून 1756 को फोर्ट विलियम पे भी क्या करता है, कब्जा कर लेता है। अब यहाँ पे कब्जा करने के बाद जो सिराजुद्दौला था वो काफ़ी खुश हो जाता है, ठीक है, उसका आत्मविश्वास विश्वास जो है काफ़ी बढ़ जाता है, उसे लगता है कि उसने कर दिया, वो अंग्रेज़ों को यहाँ से भगा दिया, ठीक है। लेकिन यहीं पे सिराजुद्दौला जो है ना वो गलती कर बैठा है, ठीक है, वो यहीं पे गलती कर बैठा। एक तो उसने जो अंग्रेज के जो चाल थे उसके जो दूरगामी प्रभाव है उसको नहीं समझ सका, और उसने क्या किया कि आनन फानन में कासिम बाजार पे, फिर उसके बाद कलकत्ता में फोर्ट विलियम पे भी अधिकार कर लिया। उसके बाद क्या होता है कि वो अपनी आसानी से मिली जी, इस जीत की खुशी मनाने के लिए वो कलकत्ता वापस आ जाता है, ठीक है, और अपने जहाज में बैठकर भागते हुए जो अंग्रेज थे उसको देखा तक भी नहीं, ठीक है। और यहीं पे वो गलती कर बैठा, सबसे बड़ी गलती उसकी यही थी कि अपनी जीत की खुशी मनाने के लिए वो वापस कलकत्ता आ गया और जो अंग्रेज है अपने जहाज में बैठ के वहाँ से भाग रहे थे, ठीक है, अपनी जान बचा के भाग रहे थे, उसको देखा भी नहीं कि हाँ वो भाग भी रहे या नहीं भाग रहा है, ठीक है। यह एक गलती थी क्योंकि उसने दुश्मन की जो ताकत है उसको कम करके आका, उसको लगा कि अरे ये तो बस यूं ही है, मैं तो इसे यूं ही मसल दूंगा, चिट्टी की तरह मसल दूंगा, और यही उसकी सबसे बड़ी गलती थी। अंग्रेज जो है वहाँ से भागे और समुद्र समुद्र के निकट जो है उनका जो फुल्टा एक बंदरगाह था, एक उनकी फैक्ट्री का ही एक पार्ट था, वहाँ पे जाके शरण ले ले।
और वहाँ पे जो है ना मद्रास से सहायता मिलने की प्रतीक्षा करने लगे कि हाँ मद्रास से हमें सहायता मिलेगी तो हम क्या करेंगे, फिर से आगे चढ़ाई करेंगे, तब तक यहीं पे रहते हैं, ठीक है। और इसी बीच उसने क्या किया, नवाब के जो दरबार में प्रमुख लोग थे उसके साथ साजिश रचने लगे और गद्दारी का जो तान बान है, ठीक है, वो बुनते रहे। और इसमें प्रमुख कौन कौन था, मीर जाफर था जो कि मीर बख्शी के पद पे काम कर रहा था, ठीक है। अमीचंद था, एक धनी व्यापारी था वो, ठीक है। जगत सेठ था जो बंगाल का सबसे बड़ा बैंकर था, उसी के हाथ में राजस्व की सारी जो चाबी है उसी के हाथ में था, ठीक है। उसके बाद खादिम खान जिसके कमान में नवाब की एक बड़ी सेना थी। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये जो सिराजुद्दौला था उसके नाक के नीचे हो रहा था कि जो अंग्रेज हैं वो साजिश रच रहे थे, गद्दारी का जो ताना बना है वो बुन रहे थे। उसने उनके इम्पोर्टेंट जो भी पर्सन थे, जो भी इम्पोर्टेंट लोग थे, उसको अपने साजिश में मिला लिया, उन्हें झांसा दे दिया, मैं तुम्हें ये दूंगा। मीर जाफर को उसने झांसा दिया कि मैं तुम्हें नवाब बना दूंगा, ठीक है। अलग अलग लोगों को उसने अलग अलग जो है झांसे दिए और उसको क्या किया, अपने अंदर मिला लिया, ठीक है। इसी बीच क्या होता है, मद्रास से एडमिरल वाटसन और रॉबर्ट क्लाइव की जो कमान वाली सेना है, ठीक है, एक बड़ी नौसेना और एक सैनिक सहायता, वो कलकत्ता पहुंचता है। और सत्रह सौ सत्तावन में क्लाइव ने फिर से कलकत्ता को जीत लिया और फिर होता है अलीनगर संधि, यानी सत्रह सौ सत्तावन में उसने फिर से कलकत्ता को जीत लिया। क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ कि जो नवाब है वो जीत की खुशी मना रहा था, तभी उसके नाक के नीचे जो अंग्रेज है बहुत से लोगों को अपने अंदर मिला लिया। और क्या हुआ कि तब तक मद्रास से एडमिरल वाटसन नौसेना लेके और रॉबर्ट क्लाइव जो है सैन्य शक्ति जो है वो लेके आया और फिर से कलकत्ता पे जो है चढ़ाई करके उसने फिर से कलकत्ता को जीत लिया। और फिर इसी टाइम होता है अलीनगर की संधि, ठीक है, इसी टाइम होता है अलीनगर की संधि, ठीक है। देखिए अब अलीनगर की जो संधि है वो क्या था कि अलीनगर में अंग्रेजों ने क्या किया, इससे पहले मैं आपको अंग्रेज की एक बहुत बड़ी बात बताता हूँ। देखिए अंग्रेज ना बड़े शातिर थे, अगर वो कहीं पे हार जाते थे तो वो झुक जाते थे कि हाँ भाई हमसे गलती हो गई, माफ़ कर दो, ये वो, ठीक है। और वो उस टाइम का इंतज़ार करते थे जब सामने वाला कमज़ोर हो जाए, फिर उसके बाद जो है उस पर मैं चढ़ाई कर दूँ, आक्रमण कर दूँ और उसको क्या करूँ, अपने अंदर मिला लूँ, ठीक है। अंग्रेज की यही जो चाल बोले या उनकी ये सबसे बड़ी ताकत थी कि वे जब गलती करते थे उन्हें लगता था कि मैं हार गया या सामने वाला मेरे से मजबूत है, तो उसके सामने वो झुक जाते थे। झुकने से कभी भी वो कतराते नहीं थे। देखिए, अलीनगर की संधि में क्या हुआ कि जो अंग्रेज थे उन्होंने नवाब के सामने कुछ पॉइंट्स रखा, ठीक है। वो क्या पॉइंट्स रखा? ये जो अलीनगर का संधि था वो क्या था? यह संधि प्लासी युद्ध के पहले बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को हुई थी। यानी अलीनगर की संधि फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी के युद्ध से पहले बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुई थी। इसमें अंग्रेजों का जो प्रतिनिधित्व है वो क्लाइव और वाटसन ने किया, क्योंकि यहीं से जो है ना नौ सैनिक और सैनिक लेके आए हुए थे। अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता पे पुनः अधिकार करने के बाद जो है ये संधि की गई। आपको बताया कि जब वो वाटसन और क्लाइव आता है तो वो फिर से कलकत्ता को जीत लेता है और मेन जो पॉइंट था, जो फोर्ट विलियम था, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। उसको जीतने के बाद वो क्या करता है, नवाब को झुका देता है कि हाँ तुम्हें संधि करना ही पड़ेगा। और नवाब के तो बहुत से ऐसे लोग थे वो पहले ही अंग्रेज़ों के साथ साजिश में मिल गए हुए थे। देखिए, इसमें बहुत सी शर्तें थी। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट शर्त क्या था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, सत्रह सौ सत्रह का जो फरमान था, शाही फरमान था मुगल सम्राट का, उसके अकॉर्डिंग ही क्या करेंगे, व्यापार करेंगे, ठीक है। मुगल बादशाह के जो फरमान है उसके अनुसार ही वे क्या करेंगे, व्यापार की सुविधाएं फिर से दे दे, और उसे नवाब को मानना पड़ा। कलकत्ता पे उसे अधिकार करने में, उसको वापस पाने में अंग्रेज़ों को जो भी क्षति हुई थी, ठीक है, उस क्षति का जो हर्जाना है वो भी नवाब को देना पड़ेगा। नवाब इस बात पे भी मान गया, ठीक है। उसके बाद दोनों पक्षों ने भविष्य में शांति बनाए रखने की जो वादा किया, ठीक है, उस पर भी हस्ताक्षर किया, ठीक है, और अंग्रेज़ों को कलकत्ता में सिक्के ढालने का अधिकार भी प्राप्त हो गया। देखिए, अलीनगर संधि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप देखेंगे जो प्लासी का युद्ध होता है इसी बेसिस पे होता है कि अंग्रेज़ों ने सिराजुद्दौला पे ये इल्ज़ाम लगाया कि आपने अलीनगर का जो संधि है उसको तोड़ा है, जबकि आप देखेंगे कि इसी संधि के तुरंत बाद उन्होंने चंद्रनगर पे आक्रमण करके उसको अपने अधिकार में कर लिया, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या है, अलीनगर संधि से आपको क्या क्या याद रखना है कि ये फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को रॉबर्ट क्लाइव या ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराजुद्दौला के बीच में हुआ। ये क्यों हुआ? क्योंकि जो रॉबर्ट क्लाइव है और वाटसन ने क्या किया था, कलकत्ता को दोबारा जीत लिया था। इससे जो नवाब है उसकी कमर टूट गई थी, ठीक है। और इस संधि में उन्होंने क्या-क्या पॉइंट रखा? पहला पॉइंट तो ये रखा कि हमको सत्रह सौ सत्रह का जो मुगल फरमा, शाही फरमान था, मुगल सम्राट का शाही फरमान था, उसके अकॉर्डिंग हमको व्यापार करने का अधिकार दो, ना हम किसी टाइप का कर देंगे आयात पे और ना ही निर्यात पे। फिर उसके बाद जो भी युद्ध में हमारा नुकसान हुआ है उसका हर्जाना भी तुम दो, ठीक है। दोनों पक्षों को भविष्य में शांति बनाए रखना है और कलकत्ता में हमें सिक्का ढालने का जो अधिकार है वो हमको दे दो। तो ये ये आपको याद रखना है अलीनगर संधि से, ठीक है। अलीनगर संधि के जो है ना शीघ्र बाद ही रॉबर्ट क्लाइव ने चंद्रनगर पे आक्रमण करके उसको भी अपने अधिकार में ले लिया। यानी जो आप देखेंगे चंद्रनगर पे आक्रमण करके सिराजुद्दौला ने उस पे अधिकार किया था, वो भी उसके हाथ से निकल गया, कलकत्ता भी निकल गया, ठीक है। फिर उसके बाद कासिम बाजार भी उसके हाथ से निकल जाता है। आप देखेंगे इस संधि का महत्व इसलिए भी है, मैंने आपको बताया, क्योंकि अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला के खिलाफ युद्ध के लिए तत्कालिक कारण के रूप में अलीनगर की जो संधि है उसके उल्लंघन का मुद्दा बनाया था। देखिए अंग्रेज बहुत ही शातिर थे, वो तब तक वेट करते थे किसी के ऊपर आक्रमण करने का जब तक सामने वाला कमजोर ना हो जाए। आप यही चीज़ देखेंगे मैसूर में भी, कर्नाटक में भी, ठीक है, अवध में भी देखेंगे, आप मराठाओं के साथ भी देखेंगे, उनमें भी फूट डाल दिया कि हाँ आप आ, नवाब बनने के योग्य हैं तो आप नवाब बनने के योग्य हैं। फिर उसके बाद उसने पंजाब को तब तक अपने अधिकार क्षेत्र में नहीं मिलाया जब तक महाराणा रंजीत सिंह जो थे वो थे, उनके मृत्यु के बाद उसको भी अपने उसमें मिला लिया। तो आप देखेंगे कि इतने शातिर थे हुए कि समय का इंतजार करते थे कि हाँ सामने वाला कमज़ोर हो फिर उसके ऊपर हम चढ़ाई करेंगे। जबकि आप देखेंगे कि अलीनगर के संधि के शीघ्र बाद ही उन्होंने चंद्रनगर पे आक्रमण किया और उसको अपने अधिकार क्षेत्र में मिला लिया, ठीक है। जब सिराजुद्दौला जीता हुआ था तो उसने ऐसी कोई डिमांड नहीं रखी, वो तो खुशी खुशी वापस आ गया कि हम जीत गए जीत गए। तो वहीं पे जो सिराजुद्दौला है गलती करता है और उसी का खमियाजा उसे आगे भुगतना पड़ता है। अब बात करते हैं प्लासी का युद्ध क्यों हुआ। अब देखिए, अब अंग्रेज जो है ना यहीं पे नहीं माने, ठीक है, उनकी जो मानसा थी कुछ और थी। अंग्रेज इससे संतुष्ट नहीं थे, वो चाहते थे कि नवाब की जगह अपना कोई पीठू बैठा दूं। जैसे मीर जाफर को उसने ये ऑफर दिया था कि आपको मैं नवाब बनाऊंगा। नवाब के सामने ऐसी मांग रखी जिससे युद्ध होना तो संभव ही था, क्योंकि कोई भी नवाब ये बात नहीं मानेगा कि हाँ उसको हटा के और उसके जगह पे किसी और को क्या कर दे, नवाब बना दे, कोई पिट्ठू बना दे, ठीक है। फिर आता है तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन का वो दिन आता है जिसके बाद आप देखेंगे जो मुर्शिदाबाद है उससे 20 मील की दूरी पे जो प्लासी जगह है वहाँ पे अंग्रेज़ों और ईस्ट इंडिया माफ़ कीजिएगा, और सिराजुद्दौला के बीच में युद्ध होता है और इस जगह के नाम पे ही इस युद्ध का नाम पड़ता है प्लासी की लड़ाई, ठीक है, प्लासी का युद्ध। वैसे अगर देखें तो ये जो युद्ध था बस कहने को युद्ध था, क्योंकि इसमें अंग्रेज के पक्ष में केवल 29 लोग ही मरे थे, यानी सिर्फ 29 अंग्रेज ही मरे थे, ठीक है। और जबकि नवाब जो है उसके 500 लोग मरे थे। नवाब के कितने लोग मरे थे? 500 लोग मरे थे। तो ये काहे का युद्ध, एक तरफ मात्र 29, एक तरफ 500, ठीक है। आप देखेंगे मीर जाफर और दुर्लभ राय जैसे गद्दारों की जो काफ़ी सेना वाली कमान थी वो मैदान में उतरी ही नहीं, क्योंकि ये लोग तो पहले ही साजिश का शिकार हो गए थे। इन्हें तो लालच था सत्ता की, ये तो अंग्रेज़ों की जो मानसा है उसको तो समझ ही नहीं पाए कि हाँ अंग्रेज एक्चुअली में क्या चाहते हैं, ठीक है। और ये उनके साजिश के शिकार भी हो गए और आगे इन्हें भी खमियाजा भुगतना पड़ेगा। आप देखेंगे कि फिर से जब मीर जाफर थोड़ा शासन प्रशासन में सुधार लाने की कोशिश करता है तो फिर उसको हटा के उसके दामाद यानी मीर कासिम को अंग्रेजों ने बंगाल का नवाब बना दिया। तो ये सारी जो है ना साजिश वे करते रहते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि हमें बस एक ऐसा इंसान चाहिए जिसको मैं अगर बोलूँ उठ तो उठ, बैठ तो बैठ, वो हमारे इशारों पे नाचे, हमारा पिट्ठू हो। देखिए नवाब का जो सैनिक था उसकी एक छोटी टुकड़ी थी मीर मदन और मोहनलाल की, ठीक है, वो बहादुरी से अच्छी तरीके से लड़ा, ठीक है। उसकी एक छोटी सेना की टुकड़ी थी, वो बहादुरी से अच्छा से लड़ा, ठीक है, और लड़ते लड़ते वीरगति को प्राप्त हो गया। नवाब को क्या हुआ कि देखा कि अब तो हम हार रहे हैं, तो मजबूरी में क्या वहाँ से उसको छोड़ के भागना पड़ा, प्लासी को छोड़ के। लेकिन वो पकड़ा जाता है और मीर जाफर का जो बेटा मरीन था उसके हाथों मारा जाता है बिहार में, ठीक है। मीर जाफर का जो पुत्र था मरीन, वो क्या करता है, सिराजुद्दौला को मार देता है, ठीक है। अब देखिए ये चीज़ें यहीं पे ख़त्म नहीं होती है, ये चीज़ें आगे बढ़ते रहता है, ठीक है। और आ, आगे देखेंगे एक समय ऐसा आएगा, ठीक है, जहाँ पे मीर जाफर को भी खामियाजा भुगतना पड़ेगा और उसे भी अपने सत्ता से हाथ धोना पड़ता है। अंग्रेज किसी के भी नहीं थे, वो बस अपने लोभ और लालच के लिए आए थे और उसे वो पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते थे।
अब बात करते हैं प्लासी का युद्ध जो है उसके काम क्या महत्व थे। प्लासी के युद्ध के महत्व की अगर बात करें तो आप देखेंगे कि प्लासी की लड़ाई में अंग्रेजों का विजय बंगाल के इतिहास पर विशेष प्रभाव पड़ा। देखिए, आपको मैंने पहले ही बताया कि ये एक ऐसा युद्ध था जिसके बाद अंग्रेजों ने नींव डाल दी भारत में शासन करने की, यहाँ के लोगों को गुलाम बनाने की एक नींव डाल दी, क्योंकि उन्हें ये चीज़ पता चल गया था कि यहाँ पे कोई किसी का नहीं है, सबके अंदर लोभ लालच है, फूट डालो और शासन करो। और इस नीति को उसने बखूबी निभाया और इसका अच्छे से यूज किया और उसने भारत के बहुत से जो राजा महाराजा थे, उसके जो अधिकारी थे, उसको इस नीति के तहत फंसाया, अपने साजिश में फंसाया, रिश्वत दे के फंसाया, अलग-अलग तरीकों से तब तक कोशिश करता रहा जब तक वो उसके जाल में न फंस गया। ठीक है, अंग्रेजों की इस विजय से बंगाल के नवाब की स्थिति कमजोर पड़ गई, भले ही यह विजय विश्वघात या अन्य किसी साधन से प्राप्त की गई। देखिए, कोई मैटर नहीं करता है कि उन्होंने ये कैसे जीता, विश्वघात करके जीता या किसी अन्य साधन से जीता, लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट ये था कि इस युद्ध के विजय के उपरांत अंग्रेज मजबूत हो गए और जो बंगाल का नवाब है उसकी स्थिति बहुत ही कमज़ोर हो गई, क्योंकि वहाँ पे तो पिट्ठू है, उसे अंग्रेज के अकॉर्डिंग हर काम करना है। बाह्य रूप से सरकार में कोई अधिक परिवर्तन नहीं हुआ, अगर देखें तो कोई परिवर्तन नहीं हुआ, लेकिन नवाब अभी भी नवाब था, ठीक है, वो सर्वोच्च अधिकारी था, लेकिन इम्पोर्टेंट जो चेंज कहाँ पे हुआ, व्यवहारिक रूप से कंपनी के जो प्रभुत्व पे जो निर्भर था कि कंपनी के जो न्याय के अधिकार है, जो बंगाल में न्याय करने का जो अधिकार है, कंपनी ने, ठीक है, अपने हाथ में ले लिया। जो कंपनी के अधिकारी थे, ठीक है, वो उसने अपने हाथ में ले लिया। अधिकारियों की नियुक्ति में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। अब उसने ये कहा कि हाँ ये सेनापति रहेगा तो ये राजस्व का जो कारभार संभालेगा, यानी उसने डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो है बंगाल का जो शासन प्रशासन था उसमें हस्तक्षेप करना स्टार्ट कर दिया। नवाब के प्रशासन की आंतरिक कला स्पष्ट रूप से प्रकट होने लगी और अंग्रेजों के साथ मिलकर विरोधियों के द्वारा किए गए षड्यंत्र ने अंततः प्रशासन की शक्ति को कमजोर कर दिया। अब वो तो इसी काम के लिए ही साजिश रचे थे कि जो नवाब है उसकी शक्ति को कमजोर कर देंगे, फिर उसके बाद अपने मनमाने तरीके से जो भी काम होगा हम बंगाल में करेंगे। इसीलिए तो उन्होंने मीर जाफर को, दुर्लभ राय को, अलग-अलग अधिकारियों को उसने अपने षड्यंत्र में शामिल कर लिया। वित्तीय उपलब्धि के अतिरिक्त अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी ने फ्रांसीसी और डच कंपनियों को कमजोर बनाकर बंगाल के व्यापार पर सफलतापूर्वक अपनी इजा इजारेदारी की स्थापित कर लिया। देखिए, अंग्रेज को सबसे बड़ा जो डर था ना, वो फ्रांसीसियों से था। उसे लगता था कि फ्रांसीसी उसे भारत से बाहर कर देंगे। और आपको मैं डुप्ले के बारे में पढ़ाऊंगा, आगे बताऊंगा, मैं उस पर भी वीडियो लेके आऊँगा। डुप्ले इस चीज़ को समझता था और उसने अंग्रेज़ों के नाक में दम करके रख दिया था। और फ्रांसीसियों की सबसे बड़ी गलती थी कि उसने डुप्ले को वापस बुलाया। ये तो अलग मैं बताऊंगा, इस टॉपिक पे आता हूँ। यहीं पे क्या होता है ना कि उसने एक ऐसा क्षेत्र अपने कब्जे में कर लिया जो कि हर रूप से संपन्न था। उद्योग धंधे वहाँ पे अच्छे थे, वहाँ की ज़मीन उपजाऊ थी, उन्हें टैक्स हर चीज़, पैसा हर चीज़ वहाँ से मिलता था। और इस पैसे का, इस जगह का यूज उन्होंने भारत के बाकी के जो क्षेत्र है उसको जीतने के लिए यूज किया। इस पैसे का वो गलत यूज करने लगे, क्योंकि उन्हें पता था कि बंगाल से उन्हें राजस्व प्राप्त हो रहा है, वहाँ से उन्हें पैसे मिल रहे हैं, अगर कहीं और पे अगर उन्हें नुकसान भी होता है तो यहाँ से वो भरपाई कर लेते थे। तो ये एक ऐसा युद्ध था जिसने एक नींव डाल दी अंग्रेज़ों के लिए कि वे पूरे भारत को अपना गुलाम बना ले। और आप देखेंगे कि धीरे धीरे ये चीज़ें इतने बढ़ती है कि अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति होता है, जो यहाँ के लोग थे वो अंग्रेज़ों के अलग-अलग नीतियों के अलग-अलग जो काम थे, उनके जो काम करने के तरीके थे, उससे तंग आकर अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है, विरोध विद्रोह था, उसको स्टार्ट कर देता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका किसी भी टाइप का कोई भी कमेंट है तो आप करके हमें बताइएगा, और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।